उत्तर प्रदेश के आगरा का एक लड़का जिसका नाम रजत चाहर है, उम्र 20 साल है और मनकेड़ा गांव का रहने वाला है, उसको 15 दिन में एक सांप आठ बार काट चुका है। आप समझिए इस बात को, 6 सितंबर को जो लड़का था रजत चाहर, वो अपने घर से बाहर जा रहा था और उसके बाद उसको एक सांप ने काट लिया। जैसे ही घर वालों को मालूम पड़ा कि रजत को सांप ने काटा है, उसके घर वाले उसको वैद्य के पास ले गए। वैद्य साहब ने कुछ जड़ी बूटियों से उसका इलाज किया, कुछ झाड़ फूंक किया और उसके बाद रजत को ले जाया गया अस्पताल। लेकिन अस्पताल जाते जाते रजत के शरीर से जहर उतर चुका था और उसके बाद रजत घर आ गया। लेकिन 6 सितंबर को हुई ये घटना अब हर दो से तीन दिन में एक बार हो जा रही है। मतलब ये कि 6 सितंबर से 22 सितंबर के बीच में उत्तर प्रदेश के आगरा के रजत चाहर को एक ही सांप आठ बार काट चुका है। अब सोचिए कि एक सांप अगर किसी को आठ बार काटे, उस व्यक्ति को कुछ नहीं हो, तो इसका मतलब इसमें कुछ ना कुछ खेल है। अब इसका कहानी समझ लीजिए। रजत चाहर का उम्र है 20 साल और रजत चाहर से जब पूछा गया तो उन्होंने बताया कि आज से एक साल पहले उनके बड़े भाई ने एक सांप को मार दिया था। उस वक्त रजत आगरा में नहीं रहते थे, उस वक्त वो नोएडा में रहते थे और उसके बाद आज एक साल जब बीत गए हैं तब शायद उस सांप का पुनर्जन्म हुआ है और वही सांप पिछले पंद्रह दिनों में रजत को आठ बार काट चुका है। लेकिन हैरानी की बात यह है कि रजत को कुछ नहीं होता है। हर बार जब सांप काटता है तो रजत के माता पिता उसको लेके जाते हैं वैद्य के पास और उसके बाद रजत का इलाज झाड़ फूक से और जड़ी बूटियों से किया जाता है और रजत ठीक हो जाता है। बहरहाल रजत अपने अपना कहानी बताते हुए कहता है कि देखिए, एक दिन हम 6 सितंबर को घर से बाहर निकल रहे थे और हमको सांप ने काट लिया। जैसे ही हम इसके बारे में अपने माता पिता को बताए तो वो हमको एक वैद्य जी के पास लेकर गए। वैद्य जी ने मेरा इलाज किया। वैद्य जी से इलाज करवाने के बाद हम अस्पताल में गए। अस्पताल पहुंचते पहुंचते मेरे शरीर का जहर उतर चुका था और उसके बाद हम अस्पताल से वापस घर आ गए। अब उसके हर दो दिन के बाद जब भी हम रूम में रहते हैं या सोए रहते हैं तो वो सांप हमको काटता है। हम जैसे ही देखकर चिल्लाते हैं, मेरे माता पिता मेरे परिजन मेरे पास आते हैं। उसके बाद हमको फिर से वैद्य जी के पास लेकर जाया जाता है। वैद्य जी मेरा इलाज जड़ी बूटी के साथ करते हैं और हम फिर से ठीक हो जाते हैं। रजत के पूरे गांव वाले, मनकेड़ा गांव का, आगरा का जो गांव है मनकेड़ा, वो पूरा गांव इस बात को लेकर एकदम परेशान है कि आखिर ऐसा क्यों हो रहा है। रजत खुद नहीं समझ पा रहा है कि आखिर जब उनके बड़े भाई ने किसी सांप को मारा था तो उसको कोई सांप पंद्रह दिन में आठ बार क्यों काट रहा है। क्या इसमें कोई सांप का बदला वाला कहानी है? रजत के गांव की स्थिति यह है कि पूरे एरिया के लोग रजत के परिवार वाले से मिलने आ रहे हैं। रजत खुद भी परेशान है, घर से बाहर नहीं निकल पा रहा है और जानने वाले कह रहे हैं कि जिस सांप को रजत के बड़े भाई ने एक साल पहले मारा था शायद उसी का पुनर्जन्म हुआ है और अब वो रजत से बदला ले रहा है। बहरहाल बात यह भी है कि मनकेड़ा के अगल बगल के गांव वाले जितने भी झाड़ फूक करने वाले बाबा लोग हैं, वो लोग रजत के घर के बाहर अपना डेरा जमाए हुए हैं। वहां पर झाड़ फूक हो रही है और नाग देवता को बुलाने का प्रयास किया जा रहा है। वो लोग इस बात का दावा कर रहे हैं कि नाग देवता आकर बताएंगे कि वो क्या चाहते हैं और जो भी नाग देवता चाहते होंगे हम लोग वो काम करेंगे। इसके बाद रजत को सांप नहीं काटेगा। लेकिन अब तक नाग देवता नहीं आए हैं, मतलब वो झाड़ फूक करने वाले बाबा लोगों को सफलता नहीं मिली है। रजत अपने आप में परेशान है कि सोचिए पंद्रह दिन में किसी आदमी को एक ही सांप आठ बार काट ले तो वो तो पागल हो ही जाएगा। रजत का घर से निकलना मुश्किल हो गया, ना पढ़ पा रहा है ना काम कर पा रहा है। लेकिन देखिए पंद्रह दिनों में आठ बार सांप से कटवाने के बाद रजत अगर सुरक्षित है तो इसका मिस्ट्री कुछ ना कुछ है जो अब तक उस पर से पर्दा नहीं उठ पाया है। बहरहाल रजत के माता पिता बहुत परेशान हैं, रजत को घर से निकलने के लिए अनुमति नहीं दी जा रही है। लेकिन सबसे बड़ा सवाल यह है कि आखिर एक सांप को रजत के बड़े भाई ने एक साल पहले मार दिया और एक साल के बाद एक ही सांप उसके छोटे भाई को अब तक पंद्रह दिनों में आठ बार काट चुका है और कहा जा रहा है कि अगर रजत थोड़ी सी भी लापरवाही बरतेगा तो वो सांप उसको फिर से काटेगा। बाकी आपको ये कहानी सुनकर अचंभा हुआ होगा, हमको भी अचंभा हुआ, हम भी सोचे कि आपको बता दें, अगर आप भी किसी सांप को मारे हो एकदम सतर्क रहने का जरूरत है। हो सकता है कि एक साल के बाद वो लौट कर आए और आपको आठ बार काटे। बहरहाल अगर रजत का ये जो समस्या है इसका समाधान होगा तो अपडेट कोई आएगा तो आपको हम इतला करेंगे। बाकी आप Janta Junction देखते रहिए। मेरा नाम प्रशांत राय है, बहुत बहुत धन्यवाद।